केले के पत्ते में परोसा हुआ खाना देखकर कितना अच्छा लगता है, बस मन करता है शुरू हो जाओ।
जीवन में कुछ ऐसी अच्छाइयाँ या नेकी ज़रूर करनी चाहिए जिसका गवाह सिर्फ भगवान हो। ये लाइन आज मैंने सुबह पढ़ी और मुझे बहुत अच्छा लगा। सच में हमारे जीवन में हमें कुछ ऐसे अच्छे काम करना चाहिए जिसका गवाह ऊपर वाला हो और जो हाँ उन्हें सब पता है, ताकि वो हमारे आगे आने वाले जो कर्मों का लेखा जोखा है वहाँ पर हिसाब रखें, है ना। इस दुनिया में चाहे किसी को कुछ एहसास हो या ना हो, या पता हो या ना पता हो, उन्हें सब पता रहता है। Hello everyone, welcome back to our channel. मेरी पूरी कुक स्पॉट फैमिली, आप सभी स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और खुश रहें। <laughs> और आज जो लाइन मैंने आपको बताई वो आपको कैसी लगी जवाब में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक भी करिएगा। और आज क्या बनेगा, आज south indianplatter बनाने का सोच रही हूँ मैं। शुरुआत तो करने वाली हूँ, आगे आगे देखते हैं पूरा कहाँ तक पहुँचती हूँ मैं।
मैंने तीन हिस्सा चावल लिया है और एक हिस्सा उड़द की दाल और एक बड़ा चम्मच जितना मेथी का दाना। इन सभी को चार पाँच घंटे भिगो के रख लिया है। अब दाल और चावल अच्छे से भीग चुके हैं। यहाँ पर मैंने ग्राइंडर जार में उड़द की दाल के साथ मेथी का दाना डाल करके अच्छे से पेस्ट तैयार कर लिया। अब इस पेस्ट को एक बर्तन में निकाल लेंगे। वापस जार में मैंने चावल डाले हैं और दो बैच में ये चावल भी डाल करके पीस लिया है। अब सभी को एक बड़े बर्तन में डाल करके अच्छे से हाथों से मिक्स करना चाहिए। उसे ढक करके पाँच से छः घंटे के लिए रेस्ट के लिए रखना है। छः घंटे बाद अच्छा फर्मेंट हो जाता है। कई बार थोड़ा ज़्यादा समय भी लग सकता है विंटर सीज़न में, पर छः तब भी आठ दस घंटे में आराम से बन जाता है। इसे मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है। अब मैं बना रही हूँ nariyal ki chutney. ये गीला वाला नारियल है, इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं मैंने, जिससे फाइन पेस्ट बने। अदरक, लहसुन और करी पत्ता डाला है, साथ में हरा धनिया भी डाला है। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। और ये डाला है मैंने भुने हुए चने, दालिया, सबको डाल करके पीस लिया है। तो इस तरीके का पाउडर सा तैयार हुआ है। अब इसमें मैं दही डाल रही हूँ खट्टेपन के लिए। बहुत लोग इसमें इमली भी पसंद करते हैं खट्टेपन के लिए, या फिर आप लेमन जूस डाल सकते हैं। यहाँ पर दही डाल करके मैंने अब पीसा है तो फाइन पेस्ट हुआ है। और कितनी पतली आपको चटनी बनानी है उस हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। तड़के पैन में तेल गरम होते ही राई डाली है, उड़द की दाल, चने की दाल, हींग, करी पत्ता, लाल सूखी मिर्ची और बहुत ज़रा सी लाल मिर्ची पाउडर। अब तड़के को मैंने डाला है चटनी के ऊपर, तो ये हमारी nariyal ki chutney रेडी हो गई है। ये मुझे बहुत पसंद है। और अब मैं गीला नारियल फ्रीज़र में स्टोर करके रखती हूँ, वो मैंने आपको बताया था, इसलिए अब मुझे जब भी बनाना होता है चटनी तैयार हो जाती है। और ये रहा मसाला डोसे के लिए मसाला, जिसकी रेसिपी मैं चैनल पे बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दूँगी, आप चेक कर सकते हैं। अब मसाला भी रेडी हो चुका है और जो ये बैटर मैंने एक बर्तन में रखा था उसे मैंने थोड़ा लिया है, मतलब जितना मुझे यूज़ करना है। उसमें मैंने डाला है नमक और ऑयल, ऑयल एक बड़ा चम्मच जितना। और अब इसमें बहुत थोड़ा सा सोडा डाल करके उसके ऊपर एक चम्मच पानी डाला है। सोडा करीब मैंने वन फोर्थ टीस्पून ही डाला है क्योंकि अच्छा फर्मेंटेड है। क्योंकि मुझे इडली बनानी है तो फिर भी मैंने सोचा कि कोई रिस्क ना लें, एकदम soft Idli चाहिए हमें, इसलिए मैंने डाला। और इडली प्लेट्स को ग्रीस कर लिया, पानी गर्म हो रहा था और उसमें इडली डाल दी। अब मैंने थोड़ा सा बैटर निकाला है जिसमें कटा हुआ धनिया पत्ता डाला है, नमक स्वाद के अनुसार और ब्लैक पेपर पाउडर। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस बैटर से Vada बहुत ही ज़्यादा ख़ास बनते हैं। तो अभी यहाँ इडली स्टीम हो रही थी, पंद्रह मिनट में इडली स्टीम हो जाती हैं परफेक्ट। वाओ, बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी इडली बनी है, बड़ी बड़ी सी इडली बनाई है मैंने। अब इडली स्टैंड को रखा साइड में, ऑयल गर्म हुआ कढ़ाई में और जो बैटर मैंने अभी थोड़ा सा निकाला था इसे ड्रॉप कर देंगे, बड़े-बड़े Vada बन जाएँगे। इतने फूले फूले से डबल साइज़ हो जा रहा है, ये देखो, ये करारे करारे से Vada और इनके साथ गर्मा गर्म सांभर या रसम जो भी आप पसंद करते हैं वो आप सर्व कर सकते हैं। इवन चटनी के साथ भी बहुत ही बढ़िया लगते हैं, nariyalki chutney के साथ। तो ये बन गए Vada. एक ही बैटर से आपने दूसरी रेसिपी बना ली। हमारे यहाँ केले के पत्ते तो बहुत सारे आए हुए हैं आज, और चलो उनमें ही मैं निकालती हूँ, प्लेट्स में तो हमेशा निकालती हूँ, तो मैंने उन्हीं पत्तों के ऊपर ही रखे हैं Vada. और ये जो इडली स्टैंड मैंने अभी रखा था साइड में, ठंडा हो चुका है और इडली इतनी बढ़िया परफेक्ट तैयार हुई है, बड़ी बड़ी सी इडली, फूली फूली सी और सुपर soft Idli. इन्हें भी मैं प्लेट में निकाल के साइड में रख देती हूँ। तो इस तरीके से मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है केले के पत्ते में रखना, बहुत सुंदर लग रहा है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। हाँ, आलू का मसाला, nariyalki chutney और सांभर, ये सब रेडी है, सब साइड में तैयार करके रख दिया मैंने। है ना कितना बढ़िया, देखने में कितना अच्छा लगता है। अब बाकी के बैटर में मैंने डाला है नमक और चीनी डाला एक चम्मच और दो चम्मच इतना बेसन। सबको डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छा मतलब बैटर जितना हमें डोसे का चाहिए ना उस हिसाब से कर लो, जितना पानी की आपको ज़रूरत है। और अब डोसे बनाना शुरू करते हैं।
और जब डोसे की शुरुआत होती है ना, फिर तो वो लगातार बनते ही चले जाते हैं। और लास्ट में ही मुझे बनाना था dosa, तो मैं सोच रही हूँ चलो पहले प्लेट सजा लेते हैं। तो प्लेट आज लग रही है केले के पत्ते की और इसे मैंने डाली इडली और Vada रखे हैं, फिर आलू का मसाला है और ये nariyalchatni है और सांभर। सांभर तो मैंने कितनी बार रेसिपी शेयर की है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगी, उसमें सांभर और आलू मसाला दोनों की रेसिपी होगी, आप चेक कर सकते हैं। और तवा गरम होते ही मैंने dosa फैलाना शुरू किया। इतने परफेक्ट डोसे बन रहे हैं कि बस मन कर रहा है गर्मा गर्म बनाओ और खिलाओ। पत्ते में मैंने जो सजाई थी थाली, उसमें ही मैंने जब सारी चीज़ें रखी हैं, डोसे की ही कमी है तो मैं सोची दो तरीके के डोसे रखती हूँ। एक तो मैंने रोल करके रखा और एक मैंने वो कैप वाला बनाया, जैसा कि मैं हमेशा बनाती हूँ। ये मुझे बहुत अच्छा लगता है प्लेटिंग में ऐसे रखना dosa. तो तैयार हो गई हमारी southindianplatter. वैसे इसमें कुछ चीज़ें और भी कमी हैं, जैसे इसी बैटर से आप आप पे भी बना सकते हैं, ढोकले बना सकते हैं सेम बैटर से, उत्तपम बना सकते हैं जो कि बहुत से लोग बहुत पसंद करते हैं। तो मतलब आप इस एक बैटर से ना छः सात तरीके की रेसिपीज़ रेडी कर सकती हैं। आपम भी बनता है पतला सा बैटर करके कढ़ाई पे, बहुत ही बढ़िया। और गुप्ता जी के एक्सप्रेशन वही शुभी वाले कह रहे हैं सभी चीज़ें बहुत अच्छी बनी हैं। और बच्चों को तो खैर पसंद होती हैं, शुभम को जब कुछ ज़्यादा ही पसंद होती है कोई चीज़ तो शुभम एकदम शांति से खाने में लगा होता है। और ये देखो बढ़िया सारे के सारे डोसे भी बनते जा रहे हैं और ये लोग गरम-गरम खा रहे हैं। और जब तारीफ़ करते हैं लोग फैमिली में या कोई फ्रेंड्स भी, तो फिर हमारी सारी मेहनत सफल हो जाती है। मतलब जो भी हमने एफर्ट किया होता है कुकिंग में, सिर्फ एक तारीफ़ ही काफ़ी है। तो ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा इजी है, आप अपने घर में अपनी फैमिली, अपने फ्रेंड्स सबको बनाकर खिला सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर करिएगा। Thanks for watching, bye bye.